Hello student, good morning good morning. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता या चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण। आज हम लोग कौन सी टॉपिक पढ़ेंगे? चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता या चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण, जिसे इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं Magnetic field intensity और Magnetic field induction. इस थ्योरी के जैसा ही हम लोग इलेक्ट्रोस्टेट में एक थ्योरी पढ़े थे और वो थ्योरी थी विद्युत क्षेत्र तीव्रता। क्या थी? विद्युत क्षेत्र तीव्रता। तो सबसे पहले आज हम लोग एक बार विद्युत क्षेत्र तीव्रता को रिकॉल करेंगे। तो क्या पढ़े थे विद्युत क्षेत्र तीव्रता में? तो विद्युत क्षेत्र तीव्रता की परिभाषा थी, क्या थी? किसी विद्युत क्षेत्र में एकांक धनात्मक आवेश पर, क्या? किसी विद्युत क्षेत्र में एकांक धनात्मक आवेश पर लगने वाले विद्युत बल को विद्युत क्षेत्र तीव्रता कहते हैं। किसी विद्युत क्षेत्र में एकांक धनात्मक आवेश पर, कितना? एकांक धनात्मक आवेश पर लगने वाले विद्युत बल को विद्युत क्षेत्र तीव्रता कहते हैं। और आज एक बार पुनः मिलने वाला है buy one get one free. तो कुछ परिवर्तन करेंगे हम लोग। जहां इलेक्ट्रोस्टेट में विद्युत क्षेत्र तीव्रता था, वही मैग्नेट में चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता होगा। जहां विद्युत क्षेत्र था वहां चुंबकीय क्षेत्र होगा और जहां आवेश था वहां ध्रुव होगा। तो हमको मुख्य रूप से आज कौन सी थ्योरी पर चर्चा करने वाले हम लोग हैं? तो आज हम लोग चर्चा करेंगे चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता पर। किसी चुंबकीय क्षेत्र में क्या है इसकी परिभाषा? किसी चुंबकीय क्षेत्र में एकांक उत्तरी ध्रुव पर, क्योंकि वहां था एकांक धनात्मक आवेश, और आप जानते हैं चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। उत्तरी ध्रुव के प्रकृति को हम लोग धनात्मक मानते हैं और दक्षिणी ध्रुव के प्रकृति को ऋणात्मक मानते हैं। तो जहां धनात्मक आवेश था वहां क्या लेंगे? उत्तरी ध्रुव। तो किसी चुंबकीय क्षेत्र में एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले चुंबकीय बल को चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता या चुंबकीय प्रेरण कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण कहते हैं। तो आइए पहले डिफिनेशन को नोट करते हैं। चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता किसे कहते हैं? सुन के भी लिख सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। किसी चुंबकीय क्षेत्र में, कहां पर? किसी चुंबकीय क्षेत्र में किसी चुंबकीय क्षेत्र में एकांक उत्तरी ध्रुव पर, एकांक उत्तरी ध्रुव पर, एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले, एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले चुंबकीय बल को, लगने वाले चुंबकीय बल को चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता या चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण या चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण कहा जाता है, कहा जाता है। और चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता को हम लोग बी वेक्टर से, कैपिटल बी वेक्टर द्वारा सूचित करते हैं। चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता को कैपिटल बी वेक्टर द्वारा सूचित किया जाता है। किस लेटर सूचित करते हैं? कैपिटल बी वेक्टर द्वारा। चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता किसे कहते हैं? किसी चुंबकीय क्षेत्र में, ध्यान से देखिए, किसी चुंबकीय क्षेत्र में एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले चुंबकीय बल को चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता या चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण कहा जाता है। इसे बी वेक्टर द्वारा सूचित किया जाता है। ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे इसका गणितीय रूप। तो मान लेते हैं, माना कि किस पे बल लगता है? उत्तरी ध्रुव पर बल लगना चाहिए, वो भी कितना? एकांक उत्तरी ध्रुव पर। तो माना कि एम ध्रुव पर बलता को हम लोग क्या लिखते हैं? स्मॉल एम। माना कि एम कितना? स्मॉल एम ध्रुव परबलता वाले, स्मॉल एम ध्रुव परबलता वाले उत्तरी ध्रुव पर, उत्तरी ध्रुव पर चुंबकीय क्षेत्र में, उत्तरी ध्रुव पर चुंबकीय क्षेत्र में लगने वाला, लगने वाला चुंबकीय बल, चुंबकीय बल एफ वेक्टर है। चुंबकीय बल कितना है? एफ वेक्टर है। तो तो चुंबकीय तो चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता के परिभाषा से देखिए, हमको बल किस पे चाहिए? किसी चुंबकीय क्षेत्र में एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले बल को चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता कहते हैं। तो हम मान लेते हैं कि एक उत्तरी ध्रुव है जिसकी ध्रुव प्रबलता कितनी है? स्मॉल एम। माना कि स्मॉल एम ध्रुव प्रबलता वाले उत्तरी ध्रुव पर चुंबकीय क्षेत्र में लगने वाला चुंबकीय बल एफ वेक्टर है। तो चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता के परिभाषा से आप ये बताइए, एम ध्रुव प्रबलता वाले उत्तरी ध्रुव पर कितना बल लगता है? एफ। एम ध्रुव प्रबलता वाले, एम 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 ध्रुव प्रबलता वाले उत्तरी ध्रुव पर कितना बल लगता है? एफ बल लगता है, एफ वेक्टर बल लगता है। तो बताइए, एकांक एकांक प्रबलता वाले, एकांक ध्रुव प्रबलता वाले उत्तरी ध्रुव पर कितना बल लगेगा? एफ वेक्टर बटा में एम, एफ वेक्टर बटा में एम। और एकांक ध्रुव प्रबलता वाले उत्तरी ध्रुव पर जो बल लगता है उसी को न चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता कहते हैं। नहीं समझे? एम ध्रुव प्रबलता पर लगने वाला चुंबकीय बल कितना है? F vector. तो एम ध्रुव प्रबलता के उत्तरी ध्रुव पर कितना बल लगता है? F vector. तो एकांक ध्रुव प्रबलता के उत्तरी ध्रुव पर कितना बल लगेगा? F vector by M. तो एकांक ध्रुव प्रबलता वाले उत्तरी ध्रुव पे जो बल लगता है उसी को ना चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता कहते हैं। तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे? B vector. जैसे यहां पे देखिए, किसी चुंबकीय क्षेत्र में एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले चुंबकीय बल कैसे? एकांक, एकांक मतलब एकांक ध्रुव प्रबलता वाले, एकांक ध्रुव प्रबलता वाले उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले चुंबकीय बल को क्या कहते हैं? चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता। तो हम लिख देंगे चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता के परिभाषा से, समझ रहे हैं आप? एकांक, एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले, तो एम ध्रुव प्रबलता वाले उत्तरी ध्रुव पर कितना बल लगा? एफ वेक्टर। तो एकांक पे कितना लगेगा? एफ वेक्टर बाई एम। और इसी को हम लोग क्या बोलेंगे? चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता। तो चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता के परिभाषा से हो जाएगा बी वेक्टर बराबर एफ वेक्टर अब बटा में एम। ये तो सदिश रूप है, कौन सा रूप है? सदिश रूप। यहां से हम चाहे तो परिमाण निकाल सकते हैं। परिमाण, परिमाण को क्या बोलते हैं हम लोग? मैग्नीट्यूड।
परिमाण को क्या बोलते हैं? मैग्नीट्यूड। तो दोनों तरफ क्या ले लेंगे? मॉडुलस। तो जाएगा mod B vector equal to mod F vector और बटा में कितना है? एम हो जाएगा। फिर इसी को हम लिख सकते हैं बी बराबर एफ बटा में एम, और इसको मान लेते हैं समीकरण एक। यहां तक नोट कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, बोर्ड को क्लियर करेंगे, साफ करेंगे। ठीक है, यहां तक हो गया। अब आगे देखिए, अब हमको एफ का मान चाहिए। आपको पता है छड़ चुंबक में कितने ध्रुव होते हैं? दो, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। तो किसी भी चुंबक या किसी भी छड़ चुंबक के दोनों ध्रुवों की ध्रुव प्रबलता का जो परिमाण होता है वह आपस में बराबर होता है। यानी अगर उत्तरी ध्रुव पर प्लस एम होगा तो दक्षिणी ध्रुव पर माइनस एम होगा। लेकिन जब बात परिमाण की करेंगे तो दोनों का परिमाण प्लस एम का भी और माइनस एम का, दोनों को जब मॉडुलस लेंगे तो एम मिलेगा। तो चुंबक के दोनों ध्रुवों की ध्रुव प्रबलता क्या होती है? बराबर होती है। तो चूंकि, चूंकि चुंबक के, चूंकि चुंबक के उत्तरी ध्रुव, चूंकि चुंबक के उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव दोनों की, दोनों की ध्रुव प्रबलता, दोनों की ध्रुव प्रबलता बराबर होती है। दोनों की ध्रुव प्रबलता बराबर होती है। चुंबक में कितने ध्रुव होते हैं? दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, और दोनों की ध्रुव प्रबलता क्या होती है? बराबर होती है। ठीक है, एक पे प्लस एम तो दूसरे पे माइनस एम, लेकिन जब परिमाण लेंगे तो प्लस एम का भी एम लिखेंगे और माइनस एम का भी एम होगा। तो दोनों ध्रुव, उत्तरी ध्रुव हो या दक्षिणी ध्रुव, दोनों की ध्रुव प्रबलता को क्या मानते हैं? बराबर मानते हैं। अतः, अतः दोनों ध्रुवों के बीच, अतः दोनों ध्रुवों के बीच, अतः दोनों ध्रुवों के बीच लगने वाला, लगने वाला चुंबकीय बल, होगा, चुंबकीय बल होगा, दोनों ध्रुवों के बीच लगने वाला चुंबकीय बल होगा। तो पढ़े थे कूलम्ब का नियम हम लोग, कूलम्ब के नियम में चुंबकीय बल का फॉर्मूला क्या था? F is equal to mu naught by four pi. ठीक है भाई, एफ is equal to क्या था बोलिए? Mu naught by four pi पढ़ा चुके हैं। आ M one into M two आ बटा में क्या हो जाएगा? आर स्क्वायर, यही फॉर्मूला था ना। लेकिन यहाँ जो एम वन एम टू है, यहाँ पर एक कौन सा ध्रुव है? एक है उत्तरी ध्रुव तो एजा एन लिख देंगे, और एक है दक्षिणी ध्रुव तो एस लिख देंगे। जहाँ एम वन एम टू था वहां पर हमने क्या लिख दिया? एम एन और M S. N M N का मतलब नॉर्थ पोल का ध्रुव प्रबलता और एम एस का मतलब साउथ पोल की ध्रुव प्रबलता। ठीक है, और आपको पता है यहां, यहां एम एन अब बराबर एम एस, चूंकि दोनों ध्रुव की ध्रुव प्रबलता क्या लेनी है? बराबर, तो मान लेते हैं दोनों ध्रुव की ध्रुव प्रबलता एम है, दोनों ध्रुव की ध्रुव प्रबलता कितनी है? एम है, ऐसा मान लेते हैं। दोनों ध्रुव की ध्रुव प्रबलता कितनी है? स्मॉल एम है। तो हमारा फॉर्मूला हो जाएगा एफ बराबर mu naught by four pi, mu naught by four pi, और एम एन के जगह लिख देंगे एम, एम एस के जगह एम, और बाई क्या हो जाएगा? आर स्क्वायर. कोई प्रॉब्लम? अब देखो समीकरण एक को ध्यान दो, बी बराबर एफ बटा एम, और एफ का मान हमारा यहाँ निकल गया, तो लिख देंगे समीकरण, अब समीकरण, अब समीकरण एक से, अब समीकरण कहाँ से? एक से, तो समीकरण एक में हो जाएगा बी बराबर आ एफ के जगह कितना हो जाएगा? तो एफ के जगह हो जाएगा mu naught by four pi, mu naught by four pi M into M, अब बटा में हो जाएगा आर स्क्वायर। चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता का मान बी बराबर ये हो जाएगा मेन बटा, यहाँ पे समीकरण एक में एफ बटा एम है ना, तो एफ का मान रख दिए, अब बटा में कितना हो जाएगा एम, एक एम कैंसिल हो जाएगा यहां से, तो बी बराबर कितना बच गया? तो बी बराबर हो गया mu naught by four pi. यहाँ पे देखिए भाई बी बराबर क्या बच गया? Mu naught by four pi, और एक एम तो कैंसिल हो गया, तो एम बटा क्या हो गया? आर स्क्वायर, एम बटा में आर स्क्वायर. तो यही फॉर्मूला है चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता की। ये फॉर्मूला किसकी है? चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता की। ठीक है, अब यहाँ पे हम चाहे तो इसका सदिश रूप लिख सकते हैं, सदिश रूप में सदिश रूप में लिख सकते हैं। तो इधर चूंकि mu naught by four pi नियतांक है और ध्रुव प्रबलता भी क्या होता है, अदिश होता है, तो हम इधर जब बी वेक्टर लेंगे तो हम लिख सकते हैं mu naught by four pi M upon R square. लेकिन ये जो दो ध्रुवों के बीच की दूरी है, ये अगर छोटा हो और सीधा हो तो इसे हम विस्थापन मान सकते हैं। तो चूंकि बाकी सब तो इधर अदिश राशि है तो हम इसी का वेक्टर लेंगे और इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे एकांक सदिश से, ठीक है। तो परिमाण पे कोई परिवर्तन होगा नहीं और इसकी वही दिशा होगी जो आर का दिशा होगा, ठीक है। आप चाहे तो यहाँ पर लिख सकते हैं मॉड ऑफ आर वेक्टर, यहाँ पे आर क्यू. चलिए, तो ये आपका हो गया, कोई प्रॉब्लम है? अब चाहिए दिशा, तो आगे हम लोग पढ़े थे विद्युत क्षेत्र तीव्रता की दिशा, तो विद्युत क्षेत्र तीव्रता की दिशा विद्युत बल के दिशा में थी। किसके दिशा में थी? विद्युत बल के। तो यहाँ भी क्या होगा, यहाँ पर भी दिशा होगा चुंबकीय बल के दिशा में, ठीक है। क्या हो जाएगा? चुंबकीय बल के दिशा में, चुंबकीय बल के दिशा में, चुंबकीय बल के दिशा में, ठीक है। नोट कीजिए जल्दी। चलिए, उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसको लिख लिए होंगे और स्क्रीनशॉट भी ले लिए होंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, और थोड़ी सी प्रॉब्लम है आवाज़ में, बाकी अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, कल देखेंगे। इतना कवर कर लीजिएगा। कल हम लोग चुंबकीय द्विध्रुव और चुंबकीय द्विध्रुव के अक्षीय स्थिति, निरक्षीय स्थिति और कहीं के लिए चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता पढ़ेंगे। जैसे हम लोग विद्युत द्विध्रुव के लिए अक्ष पे, निरक्ष पे और कहीं के लिए पढ़े थे, उसी तरह चुंबकीय द्विध्रुव के लिए भी हम लोग चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता पढ़ेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा, अब अगले क्लास में देखेंगे। आप सभी को धन्यवाद। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कल।